जब वायरस चल रहा होता है और जो डिमांड होती है, मान लो डिमांड हम मुर्गी बिक रही है पच्चीस रुपये, हेल्दी मुर्गी पच्चीस रुपये बिक्री होती है और जो वायरस वाली जो शुरुआत में होता है तो फार्मर फटाफट निकालना चाहता है, वो बीस रुपये में बिक्री होती है। जो पच्चीस रुपये वाली मुर्गी तीस तक जाना चाहती है वो पच्चीस पे ही रुक जाती है।
नमस्कार, मैं बागेश प्रशांत और स्वागत है आप सभी का egiyok news पर। आज हम बात करेंगे मिस्टर वारेन्द्र मेहता जी से, जो काफ़ी वर्षों से करनाल से कल बर्ड्स की सेल परचेज़ कर रहे हैं और इन्हें poultry farming का काफ़ी ज़्यादा अनुभव है। सर, वायरस की वजह से जो आजकल मॉर्टेलिटी रेट बढ़ गया है, इसका कल बर्ड्स के ऊपर क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है?
ये जो इफ़ेक्ट है रेट का, ये दो हिस्सों में बट गया। जब वायरस चल रहा होता है और जो डिमांड होती है, मान लो डिमांड हम मुर्गी बिक रही है पच्चीस रुपये, हेल्दी मुर्गी पच्चीस रुपये बिक्री होती है और जो वायरस वाली जो शुरुआत में होता है तो फार्मर फटाफट निकालना चाहता है, वो बीस रुपये में बिक्री होती है। जो पच्चीस रुपये वाली मुर्गी तीस तक जाना चाहती है वो पच्चीस पे ही रुक जाती है। ये तो हो गया उसका एक हिस्सा। इसका दूसरा पहलू ये है कि जब ये काफ़ी मोर्टेलिटी हो भी गई है कुछ हिस्सों में, जैसे बरवाला में हुई है, बरवाला में साठ परसेंट बर्ड की मोर्टेलिटी हो गई।
सर, जैसा कि वायरस की वजह से मृत्यु दर poultry farming में काफ़ी बढ़ गया है, तो इसका कल बर्ड्स के ऊपर क्या असर है?
ये CULL BIRD का रेट वायरस की मोर्टेलिटी की जो वजह बनी है उसका रेट दो कारण से घटे बढ़ेगा। एक शॉर्ट टर्म में घटे बढ़ेगा, एक लॉन्ग, लॉन्ग टर्म में। शॉर्ट टर्म में जो मुर्गी में बर्ड्स में वायरस आ गया, जब वेरी स्टार्टिंग पे होता है तो फार्मर अपना फटाफट शेड खाली करने की ओर भागता है कि ज़्यादा मोर्टेलिटी मेरा नुकसान ना हो। तब जो रेट बढ़ने वाला होता है, मान लो पच्चीस रुपये वाला तीस रुपये की जंप कर रहा है, हेल्दी बर्ड पच्चीस रुपये है, तो अनहेल्दी बर्ड जो है वो बीस रुपये किलो फार्मर बेच देता है। तो जो तीस रुपये किलो जाना होता है तो वो आके पच्चीस रुपये पर ही रुक जाता है। ये तो हो गया शॉर्ट टर्म। अब इसका लॉन्ग टर्म पे इफेक्ट है, जो काफ़ी मोर्टेलिटी हुई है उसका लॉन्ग टर्म में बर्ड पलेगा वो छः महीने पर जा गया, जो वायरस आ गया वो वहाँ पर कम से कम तीन महीने तो बर्ड नहीं पलेगा ना, वहाँ पर चिक्स नहीं डलेगा। तो इस वजह से लंबे टाइम के लिए जो CULL BIRD होगा वो काफ़ी तेज़ होगा आने वाले टाइम में, उसका इफेक्ट लॉन्ग टर्म में इसका रेट बढ़ने की संभावना है, पर अभी वायरस की वजह से कुल मिला के रेट स्टेबिलिटी है, इसलिए स्टेबिलिटी है।
सर, poultry farming में इस वायरस के कारण कितना नुकसान हो चुका है और सर किस किस चीज़ों पर काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ा है?
इसका जो नुकसान है ये बरवाला से लेकर और ये जींद, सफ़ीदों, करनाल, काफ़ी जगह पर अलग अलग एरिया में इसका नुकसान हुआ है। फॉर एग्ज़ाम्पल बरवाला में तो साठ परसेंट मोर्टेलिटी हुई है और करनाल का कुंजपुरी बेल्ट लगाओ, वहाँ पर पच्चीस परसेंट की मोर्टेलिटी हुई है। आगे कौन जाओ, वहाँ पर नब्बे परसेंट मोर्टेलिटी हुई है। और जींद सफ़ीदों में जैसे हैचरियाँ हैं, वहाँ पर पच्चीस से तीस परसेंट की हैचरियाँ इफेक्टिव हुई हैं। अब इसका जो इफ़ेक्ट है ना, फार्मर्स को स्टैंड होने में भी लगेगा, कंज्यूमर को भी फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि आने वाले टाइम में शॉर्टेज की वजह से अंडे और मुर्गी के रेट बढ़ेंगे। और नंबर तीन, जो फार्मर बैठ गया उसमें बैंकों को भी इफ़ेक्ट पड़ेगा। इसमें ये चीज़ें इकोनॉमिक्स, हिंदू जो हमारी poultry industry है, हमारे बजट का एक परसेंट है, इसलिए ये हर चीज़ को इफ़ेक्ट करती है, ट्रांसपोर्टेशन को, लेबर को, कई जो चेन है वो चेन की चेन को फ़र्क पड़ेगा, काफ़ी फ़र्क पड़ेगा जहाँ जहाँ नुकसान हुआ है।
सर, वायरस के कारण देश के विभिन्न क्षेत्रों में कितना नुकसान हुआ है, इसका कोई अनुमान?
ऐसा है, हमारी जो poultry industry है ना, बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, इसका अनुमान तो एक सर्वे ही कर सकता है, पर रफ स्केच अगर लगाया जाए, हैदराबाद, आंध्रा, गुजरात, गुजरात में तो बहुत नुकसान हुआ है, आंध्रा में हुआ है, कुछ क्षेत्र यूपी हल्के से यूपी के हुए हैं, और ये अपना कुछ टच्ड एरिया हैं गोरखपुर वगैरह के, उनमें वो नुकसान हुआ है। पर आप अगर एग्जैक्ट कहो, वो तो एक सर्वे कर सकता है, पर फार्मर्स का बहुत भारी नुकसान हुआ है, जिसका खमियाजा फार्मर भुगत रहा है, और इसकी फार्मर खड़ा होने में कम से कम दो साल लगेंगे, इसको इतना बैठ गया है।
CULL BIRD मुर्गी भरवाते समय किसानों को और व्यापारियों को किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि जैसे कि वायरस जो फैल रहा है इससे बचाव हो सके?
सबसे पहले तो बात ये है, किसान और व्यापारी ये दोनों दो पहिए हैं एक गाड़ी के, अगर एक भी बैठ गया तो गाड़ी बैठ गई, दोनों को ही ध्यान रखना चाहिए। व्यापारी को अपनी गाड़ी को बिल्कुल फ्रेश धुला कर लाना चाहिए, और कुछ फार्मर भाई बेपरवाह हो जाते हैं कि अब गाड़ी भरवा दी, जैसे मर्जी भरवा दी। उनको व्यापारी को कहना चाहिए कि गाड़ी धुला के ला, वीट पंख कुछ ना हो।
और फार्मर को सबसे पहले ड्राइवर और क्लीनर को स्प्रे करो। स्प्रे करने के बाद गाड़ी को जो भी डॉक्टर बताए, फॉर्मोलिन है, जो कुछ भी है दवाइयाँ जो डॉक्टर के जो बताएगा उसको अच्छी तरह स्प्रे करके खड़ा करके दोबारा स्प्रे करके फिर जहाँ पर मुर्गी है गेट वहाँ पर अपने शेड के सामने गाड़ी ना लाए, अपने मेन गेट पे भरवाए, अंदर ना लाए, इस तरह के करें। और व्यापारी, कुछ व्यापारी इस बात का बुरा मानते हैं कि हम इतनी दूर की लोडिंग है, ऐसा है वैसा है। अगर फार्मर ही नहीं रहेगा, व्यापारी भाई को सोचना चाहिए, अगर हम ही प्रकाशन नहीं कर, करेंगे तो फार्मर ही नहीं रहेगा तो वह व्यापारी कहाँ से मुर्गी भरेगा। इसलिए बातों का बुरा ना मनाकर व्यापारी को उसकी बात को मानना चाहिए और फार्मर को पूरा एहतियात लेना चाहिए। और, और कुछ फार्मर अपनी बीमार मुर्गी को, जो उनकी बीमार मुर्गी होती है वो क्या करते हैं, बिना व्यापारी को बताए भरवा देते हैं। फार्मर को बताना चाहिए ये हमारी में मुर्गी में थोड़ा सी बीमारी है, और व्यापारी कहीं बैठ जाते हैं, पूरी की पूरी गाड़ी सो जाती है। और सबसे बड़ा जो मुर्गी पहुंचती है वो लोगों तक जाती है, वो भी एक नुकसान का कारण बनती है। रास्ते में जो फार्म होते हैं, जो और फार्मिंग होती है रास्ते में जहाँ पर जाते हैं, वो वायरस वहाँ पर फैलाते हुए जाते हैं। तो फार्मर को भी ये कहना चाहिए कि भैया हमारी मुर्गी में ये इफेक्ट है, क्योंकि जो बीमार मुर्गी है वो जहाँ पर है उसके नज़दीक क्षेत्र में तो वो ईजी चली जाएगी। अगर वो दूर क्षेत्र में जिसको बहत्तर घंटे लगते हैं या बहत्तर घंटे से ज़्यादा लगते हैं तो वो मुर्गी ख़त्म हो जाएगी और वहाँ पर जाके वो फिर वायरस फैलाएगी। इन बातों का व्यापारी को भी पूरा ध्यान रखना चाहिए कि जो मैं मुर्गी ले रहा हूँ क्या वो ठीक है, और फार्मर को भी ठीक देना चाहिए ताकि व्यापारी भी खुश रहे और व्यापारी को सोचना चाहिए कि समाज और फार्म ठीक रहे।
सर, CULL BIRD मुर्गी का रेट किन तथ्यों पर निर्धारित होता है और सर जो व्यापारी है वो इस पर इतना ध्यान क्यों देता है?
ऐसा है, व्यापारी तो देता है और ये फार्मर को भी देना चाहिए, समझना चाहिए। ये दो तरीके से इसकी इसका रेट का पैमाना दो तरीके से होता है, मोल्डिंग और नॉन मोल्डिंग, और नंबर दो उसका वजन। पहले मैं आपको मोल्डिंग और नॉन मोल्डिंग समझा दूं। मोल्डिंग ये होता है कि बर्ड में पूरे पंख और पूंछ वगैरह सारा कुछ हो, जो कुदरत ने बख्शा है वो सारा कुछ हो। और एक होती है मुर्गी जिसमें बाल कम होते हैं और वो गंजी मुर्गी होती है।
तो वो गंजी मुर्गी और जो पंख वाली मुर्गी में होती है। अब आप कहोगे पंख वाली मुर्गी क्यों लेना पसंद करता है व्यापारी, पंख का क्या महत्व है? कुदरत ने जो चीज़ बख्शी है ना पंख, ये पंख जो होते हैं, जो गर्मी हो या सर्दी हो, जब आप ट्रांसपोर्टेशन करते हो उसका, मुर्गी को आप केजीज में डालते हो, तो अपने आप भगवान ने इसको ऑटोमेटिक ऑटोमेशन दी है। गर्मी और सर्दी को अपने आप मेंटेन करते हैं वो पंख। जो मुर्गी में पंख नहीं होते उनकी मृत्यु दर रास्ते में बढ़ जाती है और उनको वहाँ पर जो है, और जो मांस होता है ना मुर्गी का, जब उनको कटती है तो वो मांस अलग नहीं होता, वो चिपक जाता है उस गर्मी और सर्दी के कारण। एक तो इसलिए उसका फ़र्क एक रुपया पर किलो का फ़र्क रहता है पंख वाली में और बिना पंख वाली में। उसके बाद आ जाता है एवरेज वेट। हड्डियाँ सबकी बराबर होती हैं, चाहे वो 1700 ग्राम की मुर्गी हो चाहे वो 1200 ग्राम की मुर्गी हो, हड्डियाँ सबकी बराबर हैं। अब जितनी भारी मुर्गी होगी साहब, उसमें उतना मीट ज़्यादा निकलेगा। उस मीट को बेचना है आगे जो रिटेलर होता है, जो आगे काटने वाला होता है, जो सबसे आखिरली सीढ़ी होती है। अब एक मुर्गी ले ली, उसमें से निकला एक किलो मीट, डेढ़ किलो मीट, एक में निकला 600 ग्राम मीट, तो वो मुर्गी का रेट फालतू लगाकर भारी मुर्गी लेता है। अब फार्मर कई बार हमारे जो भाई हैं वो क्योंकि मुर्गी पालना जानते हैं, कभी उन्होंने काटने कूटने में उतना विश्वास नहीं करते, और मेरे ख्याल में पचास परसेंट फार्मर तो वेजिटेरियन होंगे, सिर्फ पालना जानते हैं। तो इसलिए मैं उनको ये चीज़ पे ध्यान रखना चाहता हूँ, जो 1700 ग्राम की मुर्गी होगी उसमें मीट ज़्यादा निकलेगा, इसलिए वो महंगी जाएगी। एक रुपया सौ ग्राम का रेट होता है। उदाहरण के तौर पे पच्चीस रुपये किलो आप 1600 ग्राम की मुर्गी, उसमें अगर 1500 ग्राम की आ जाती है तो वो 24 हो जाती है, और अगर उससे 100 ग्राम माइनस होगा तो एक रुपया माइनस हो जाता है। तो ये 1400 ग्राम तक सोचते हैं, फिर 1400 ग्राम के बाद बिल्कुल ही पिंजर रह जाता है, तो फिर व्यापारी उसका रेट अलग लगाता है, क्योंकि उसमें से कितना निकलेगा, क्या निकलेगा, क्या सिस्टम है। ये एक टेक्निकल बात है, ये फार्मर्स भाइयों को समझनी चाहिए। इसमें व्यापारी कोई ठग नहीं रहा होता, इसमें अपनी वो रोटी रोजी कमा रहा होता है। अगर इसको नहीं देखेगा तो वो चार दिन में वही बिक जाएगा, फिर अगर कोई उठाने वाला ही नहीं होगा तो फार्मर कहाँ बेचेगा।
Egiyok news पर आप फार्मर्स और अपने ट्रेडर्स भाइयों के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं सबसे पहले तो मुर्गी पालकों को ये कहूँगा, बाहर के आदमियों को आज की तारीख में किसी को भी अपने शेड के अंदर नहीं आने देना चाहिए, फार्म के अंदर ही नहीं आने देना चाहिए। यहाँ तक कि अगर एक परिवार के तीन भाई हैं, जिसकी फार्म पे ड्यूटी लगी हुई है, एक ही आए और एक ही जाए। नंबर दो, लेबर को कहीं दूसरी जगह आना, आने जाने दे, चाहे वो अंडे की गाड़ी हो, ट्रे की गाड़ी हो, ग्रेन की गाड़ी हो, उसको स्प्रे करके उसको खड़ा करके एक घंटा दो घंटे उस, उसकी पूरी वेंटिलेशन पूरी अपना उसको सैनिटाइज करके सॉरी, तो उसके बाद अंदर घुसानी चाहिए। और एक मैं अपनी हद से हटके एक बात करना चाहता हूँ, फार्मर कुछ भाई अपने फीड में डेडिस्ट डालते हैं। डेडिस्ट में आता है डी डी जी एस, वो डेडिस्ट है। डेडिस्ट जब फार्मर अपने फीड में डालता है तो वायरस दूर से बुलाता है, वो फीड आजा भाई बीस किलोमीटर तक वो बुलाता है डेडिस्ट। ये मेन जो बरवाला में जो शुरू हुआ है फीड सस्ती करने का तरीका जो पैदा हुआ डेडिस्ट डालकर, उसमें blood meal, D D G S, M B M गंदे वाला बढ़िया भी होता है एम बी एम, जो बड़ा हल्के लोकल, आजकल यूपी में जाओ घर घर में एम बी एम बन रहा है। तो वो ये लो क्वालिटी जो है, ये चीज़ें वायरस का घर है। एक, एक एम बी एम होता है कि वो जो जानवर जीता हुआ होता है उसका बनता है। एक मरी हुई हड्डियाँ पड़ी हैं, लंबी पड़ी हैं, उसका एम बी एम बन गया, वो डाल रहे हैं, सस्ता मिल रहा है। तो ये और व्यापारी भाई ये है कि अपनी मुर्गी को सेफ तरीके से लाएं, वायरस वाली जगह से मत लें, सस्ते की लालच मत करें, और जहाँ पर वो जा रहे हैं वहाँ पर वहाँ का भी भला सोचें। अब मेरे को अगले दिन एक व्यापारी कह रहा था ना, नागपुर के पास का, फलानी गाड़ी इतनी तारीख को आई थी, वो वायरस वाला लाई थी, उसकी गाड़ी मरी और वहाँ पर वायरस फैल गया। अगर वो व्यापारी ठीक तरीके से लाता तो वहाँ पर वायरस ना फैलता ना। तो व्यापारी को बड़े सोच समझ के आगे व्यापार करना चाहिए और फार्मर्स को अपनी प्रिकॉशन रखनी चाहिए। अगर मेरे से कुछ ज़्यादा या कम बोला गया हो उसके लिए क्षमा करता हूँ और आपका धन्यवाद करता हूँ।
Egiyok news की तरफ से हम वारेन्द्र मेहता जी का काफ़ी शुक्रिया करेंगे। इन्होंने अपना कीमती समय हमें देकर CULL BIRD के बारे में जानकारी दी और इन्फॉर्मेशन के लिए देखते रहिए egiyok news.